आज है पाँच फरवरी दो हजार इक्यस मुरली कासार मीठे बच्चे यहां तुम्हारा सब कुछ गुप्त है इसलिए तुम्हें कोई भी ठाट नहीं करना है अपनी नई राजधानी के नशे में रहना है प्रश्ण श्रेष्ट धरम और देवी करम की स्थापना के लिए तुम बच्चे कौन सी मेहनत करते हो उत्तर तुम अभी पाँच विकारों को छोड़ने की मेहनत करते हो क्योंकि इन विकारों ने ही सबको भ्रश्ट बनाया है तुम जानते हो इस समय सभी देवी धरम और करम से भ्रश्ट है बाप ही श्रीमत देकर श्रेष्ट धरम और श्रेष्ट देवी करम की स्थापना करते हैं तुम श्रीमत पर चल बाप की याद से विकारों पर विजय पाते हो पढ़ाई से अपने आपको राज तिलब देते हो धार्णा के लिए मुख्य सार पहला सदा यह स्मृती रखनी है कि हम एक मत, एक राज्य, एक धरम की स्थापना के निमित है इसलिए एक मत होकर रहना है दूसरा, स्वयम को राजाई का तिलब देने के लिए विकारों को छोड़ने की मेहनत करनी है पढ़ाई पर पूरा ध्यान देना है वर्दान, त्रिकाल दर्शी स्थिती द्वारा, माया के वार से सेफ रहने वाले अतेंद्रिय सुख के अधिकारी भव संगम युग का विशेश वर्दान वा ब्रहमन जीवन की विशेशता है अतेंद्रिय सुख यह अनुभग और किसी भी युग में नहीं होता लेकिन इस सुख की अनुभूती के लिए त्रिकाल दर्शी स्थिती द्वारा, माया के वार से सेफ रहो अगर बार-बार माया का वार होता रहेगा तो चाहते हुए भी अतेंद्रिय सुख का अनुभव कर नहीं पाएंगे जो अतेंद्रिय सुख का अनुभव कर लेते हैं उन्हें इंद्रियों का सुख आकर्षत कर नहीं सकता नौलेज़फुल होने के कारण उनके सामने वह तुछ दिखाई देगा स्लोगन, कर्म और मनसा दोनों सेवा का बैलेंस हो तो शक्तिशाली वायूमंडल बना सकेंगे ओम शान्ति कर दो शक्तिशाली वाय।